दिल्ली की कानून और व्योस्ता और नद्दिक के भूतकाल में हुए कॉमिनल रायट्स पर इस सदन एक लंबी चर्चा कर दिए कॉंग्रेस पक्स के सदन के नेटा श्री अधिरंजन चोधरी जी ने इसकी सुरुवात की स्रीमती मिनाक्ची लेखी स्रीबालू जी श्रीमान सोगत राय जी वी गीता विश्वनाचन जी विनायक रावुद जी संजय राजुरंजन सिंग जी विनाकिल मिस्टर जी लितेश पांडे जी सकीरुर्बर्क जी अमोल कोले जी संजय जैस्वाल जी स्री कुट्टी जी स्री एम आरिप जी जैदेव जी मसूदी साब आरके राजु जी सुबारायन जी थोमस जी बगवंतमान स्री ओवेसी जी नलिन कटिल स्री विजय जी स्रीमान प्रेमचंदन जी और अंतमे युवास अंसद तेजस्वी सुर्या ने अपने अपने विचार रखे हैं बायन राज सदन के सभी सदस्यों ने दुर्भाग्यपूर्ण रायट्स के लिए जानकारी भी जानना चाहिए सब ने अपने अपने तरीके से अपने अपने सब्दों में इसके लिए दुख भी व्यक्त किया है चिंता भी व्यक्त किया है और आगे क्या होगा इसकी जानकारी भी सबसे वक्तव्य से कौमन निकल कर आ रही है कहीं कहीं दादनीतिक रंग देने का भी प्रयास हुआ है और कहीं कहीं एक जाती एक धर्मग विशेश के लिए भी सिंता व्यक्त की गई है परंतु सबसे पहले में महान सदन के सामने इस रायट के अंदर जिन लोगों की जान गई है वो सबसे लिए सबके लिए रदय की गहराईयों से दुख व्यक्त करता हूँ उनके प्रती सुद्यान जर्ली का भाव सदन के सामने रखना चाहता हूँ जो मारे गए हैं उनके परिवारों के प्रती भी में सम्वेदना व्यक्त करना चाहता हूँ और जिनका सरीर का नुक्सान हुआ है गायल हुए हैं जिनकी प्रती में प्रती में आस्वासन व्यक्त करना चाहता हूँ मन्याद की कूछ चीजे ऐसी है साइद मैं आज की चर्चा में बोलना नहीं चाहता परन्टू विगत कुछ नीनों से जिस प्रकार से देश और दुनिया के सामने इस रायट को इस दुर्भाक्यपुर्ग घटना को पेंट किया जा रहा है और आज भी सदन में जिस प्रकार से इसको रखने का प्रयास हुआ है मैं बड़े संयम के साथ इसकी स्पष्टता जरूर करना चाहूंगा क्योंकि सदन के सारे सदस्यों के माध्यम से इस देश की जन्ता के पास और दुनिया के पास मिडिया के माध्यम से सचाई पहुँच पाए माध्या दक्सी सबसे पहले दिरणजन जी ने कहा कि चर्चा में देरी क्यों हुई माध्या दक्सी पचीस तारीक राट को ग्यारा बजे के बाद एक भी घटना रायटिंग की नहीं हुई ए रेकोर्ड की बाद है पचीश तारीक रात को ग्यारा बजे के बाद एक भी घटना रायटिंग की नहीं उड़ी ये सदन हुआ, शुरू हुआ दो तारीक को दो तारीक के बाद डिमांड आई की चर्चा होनी चाहिए दूसरे ही दिन हम ने कहा कि हम चर्चा के लिए तैयार है हूली के बाद चर्चा करेंगे हूली के बाद क्यों चर्चा करना? क्यों होली एक ऐसा त्योहार है जिसमें फिर से भावनाए बढ़कने की समभावना रहती है कई बार इस देश में अलग-अलग तानतों में होली के समय डंगों का एक बहुत बड़ा इतियास और जब इतने सडन और इतने केजी से स्प्रेड हुए हुए दंगे हैं तो पुलिस को भी इसकी तह में जाने के लिए कुछ समय चाहिए इसके कारण ढूणने के लिए समय चाहिए और वो सब सडन के अंदर रखने में सरलता है और सबसे बड़ी बात देश में और दिल्ली में सांती बनी रहे यहां के भासनों के कारण या तो मिडिया के कारण या तो फिर से बाहर कोई इस प्रकार का वातावन न बने कि जिससे हुली देश की सांती पूर्णनों हो सिर्फ और सिर्फ यही मकसद के लिए हमने कहा था कि 11 तारिक को मैं इनके बातन माने प्लेट मैं अधिरंदन जी को एक कहना चाहता हूँ होली के कारण डंगा हुआ ऐसा नहीं कहता हूँ मैं चर्चा क्यों अरे सुने तो भाई माने अधिरंदन जी हमारा इतना ही मकसद था कि सांटी बनी रहे और 11 तारिक को लोक सभा में और 12 तारिक को राजे सभा में हम चर्चा करेंगे परन्तु सदन नहीं चलने दिया ठीक है खेर अपनी अपनी पार्टी का एक अपना-पना स्टेंड होता है माने अधिर्जी मैंने सबका भाषण धायर्यपुरुवग गंभीरता से सुना है मेरे आपसे प्रोटेक्शन की भी मांग है आप मुझे संड़क्शन दिजिए सब मेरा भाषण भी जरा सांती से सुने और सुनना चाहिए मन्य अधिदी इसी के तहर आज अभी ये चर्चा हो रही है अभी मैं सदन के सामने आया हूँ अधिरंजन दिने शुरू किया कि खून की होली अभी भी चल रही है मैंने पहले इस पस्ट कर दिया कि पचीस कारीक की रात को ग्यारा बजे के बाद एक भी कॉमिनल राइट की जटना नहीं अरे मानने अधिदी मानने अधिदी काफी सारे सदस्यों ने एक सवाल उठाया कि दिल्ली पूलिस क्या कर रही थे मैं थोड़ी वास्तविक्ता इस सदन के सामने रखना चाहता हूँ विपक्स का एदाई तो है इस सदन के अंदर कि सद्तापक्स और सद्तापक्स के आधिन विभागों की कड़ी आलोच ना करे कड़ी निग्रानी रखे और कहीं गलती होती है तो उसको सदन में भी उठाए सदन के बाहर भी उठाए मैं ये अधिकार से कोई आपत्ती नहीं करता परंतु जब दंगों की बात हो पोलीस मैदान में जूज रही हो पोलीस प्यास कर रही हो और पोलीस को आगे बर भी इसका इन्वेस्टिगेशन करकर धंग से चीजों को सत्य को कोट के सामने रखना है उस वक हमने वास्तविक्ता को समझना चाहिए मैं आज यहां खड़ा हुआ हूँ तब सवाल करें कि पोलीस क्या कर ले थी मानने दगजी दिल्ली की जन संख्या 1.70 करोड है 1.70 करोड है और जहां दंगा हुआ वहां की आबादी 20 लाग पोलीस का सबसे बड़ा काम था और मैं इसके लिए दिल्ली पोलीस को प्रसंचा भी करना चाहता हूँ और साबासी भी देना चाहता हूँ सुनिये सुनिये मेरी बात तो समाब दोने दीजे मेरी बात तो आप ठे नहीं जब मैंने दुख व्यक्तिया आप नहीं थे क्यूंकि मानने वर ये 20 लाख लोगों के बीच में जो दंगा हो रहा था इसको दिल्ली में स्प्रेड नहीं होने देना ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी थी और मैं मानता हूँ कि इसको बहुत अच्छे तरीके से दिल्ली पूलिसने निलाए है मैं 20 लाख लोगों पर भी बाद में आता हूँ कि क्यूं हुआ कैसे हुआ और क्या तकलिप ये सारी बातों को बताऊंगा परन्तु ये हिंसा मानेवर दिल्ली के 4 प्रतिसत छेत्र और 13 प्रतिसत आबादी तक सिमीत रखने का काम दिल्ली पुलिस ने किया है दिल्ली में फूल 230 पुलिस थाने है उसमें से 12 थानों में हिंसा रूकी रही और भड़काने का प्रयास तो सब जगे हुआ था परन्तु ये 12 थानों तक हिंसा रूकी रही मैं मानता हूँ मानेवर कि ये ये सबसे पहली जिम्मेदारी दिल्ली पुलिस के सरपर थी के हिंसा को रोकना दूसरा समय सार्णी मानेवर लगबग लगबग 24 तारीक 24 फरवरी 2020 को दो बजे के आसपाच पहली सुचना प्राप्त हुई 24 तारीको और अंतिम सुचना प्राप्त हुई 25 फरवरी राद को 11 बजे ज्यादा से ज्यादा 36 गंटे तक एरायर सले हैं OEC साब फिर से खड़े होंगे के मैं साबासी दे रहा हूँ मैं साबासी नहीं दे रहा हूँ ये दूसरा पक्स रख रहा हूँ OEC साब कि इसको 36 गंटे में समटने का काम दिल्ली पूलिस ने किया है और बहुत बड़ी प्रेड की दंभावनाव को जीरो करा है मने वरे स्विकार ना पड़े का ये मने वरे स्विकार ना पड़े का कुछ लोगों ने कहा मानने सदर्ष एक मिन करा मंती एक मानने सदर्ष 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 एक माने ग्रमंती जवाब दे रहे हम सबको भी उनका जवाब शान्ती पुन तरीके से स्कुरूए माने वर मैं इतना ही कहना चाहता हूँ कि 36 गंटे के अंदर इसको सांत करने में दिल्ली पूलिस चफल रही है 36 गंटे के अंदर क्या हुआ इसको मैं अंदर मैं नहीं करा दादा मैं आपको देखकर ही पहले कैसे मैं अभी नहीं पूछ सकते आपके माने वर माने वर मैं मैं अभी भी कहता हूँ कि मैंने सब को सुना है मैंने सब को जहरिय से सुना है कहीं मैं खड़ा नहीं हुआ सत्ताधारी पक्स के सदस्य कुछ तोका तोकी करते थे तो भी मैंने रोका पुपले आप मुझे सुने गंबीर चर्चाए नौ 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 माने आप सदन के नेता है फ्ली माने वर माने वर स्रीमान सौगत राईजी ने और काफी सारे स्दस्यों ने मेरे बारे में भी सवाल उठाए आपको मेरे बारे में सवाल उठने का अधिकार है और आप उठा सकते हैं परन्तु कथ्यों के साथ तोर फोर करने का किसी को अधिकार नहीं उन्होंने कहा कि मैं वहां ट्रम्प के कारेक्रम में बैठा जा मानेवर स्रीमान ट्रम्प का कारेक्रम पहले से तही था मेरी कॉंस्यूटेंसी में था मेरा जाना भी पहले तही था और मैं अगले दिन गया उसक कोई घटना नहीं दो बज़ लेज और मानने वर मैं यहाँ पर साड़े छे बज़े आ गया उन्होंने कहा कि ताजमल गए मैं कुल ताजमल बाजमल नहीं गया दादा सुनिये ना काफी सारे लोग बुले मैं सिधा यहाँ है उसके बाद दूसरे दिन राष्ट्रपती भवन पर स्रीमान ट्रम्प की अगवानी हुई मैं नहीं गया था दूपेर को लंच हुआ मैं नहीं गया राथ को डिनर हुआ नहीं गया डिनर में भी नहीं गया हूँ आप रेकोर्ट चेक कर सकते हो दादा पूरा समय मैं दिल्ली पूलिस के साथ बैठ कर एक कैसे आगे न खेले और कैसे कंटोर हो इसकी मैं सकते हुई मान्यवर 24 तारिक की साम को साथ मजे ही आप सांति मान्यवर 24 तारिक की साम को साथ बजे 25 की सुबह आठ बजे 25 की दूपर सर्वद अलिये बैठक के अंदर जिसमें कॉंग्रेस आप पाटी सब थे 25 की साम को साड़ेशे बजे तक ये सारी रिव्यू मिटिंग मेरी अध्यक्ता में हुई मैंने ही एने से का सवाल उठाया मैं एक पूरे सदन के माध्यम से देश भर को कहना चाहता हूँ जब दंगे होते हैं जब किसकी क्या जिम्मेदारी होती है वो नहीं देखते मैंने है इस्री अधित दोबल को विनंती करी थी कि आप जाएए पूलिस का मनोबल बढ़ाइए और मेरी ही विनंती पर वो वहाँ देखते मैं क्यूं नहीं गया इसलिए नहीं गया कि मेरे जाने से पूलिस मेरे पिछे लगती पूलिस का काम उस वक्त दंगे को सांथ करना था मानेवर मैं आज इतना ही कहना चाहता हूँ कि तूरंत ही special CP appoint करे गए सारी 26 तारीक को भी विवस्ता करी 27 को भी करी और 25 तारीक राज से पूरी चीज कंट्रोल में आना सुरू हुई इमिजेट इसका investigation चालू हुआ है और आगे की कारेवाही सुरू हुए गंगे इतने जल्डी इतने कैसे फेल गए यह बात सही है पचास से ज़्यादा लोगों की जान गई है हजारो करोर का नुकसान हुआ है यह कोई छोटी चीज नहीं है गंगे क्यों फेल गए मानेवर हमें पुरुवत ता दिल्ली जो है वाला एरिया है एकदम संक्री गलिया है जहां पर पोलिस की वैन सायर ब्रिगेड पोलिस का दूपई या वेहिकल भी नहीं जा सकता इस प्रकार की संक्री गलिया है सबसे जादा दिल्ली में मिली जुर्दी आबादी दोनों कॉम्यूनिटी की उत्तरपूरों में है और यहां पर गंगों का पूरा पुराना इत्यास है मानेवर अप्रादी कत्तों का भी वहाँ पर काफी समय से एक पुराना इत्यास रहा है और यह यूपी की बॉर्डर से भी सटा हुआ सित्र है मैं यूपी की वोडर और बाकी बातों पर बाद में आऊंगा परन्तुमाने वर मैं इतना ही कहना चाहता हूँ कि इन्होंने कहा CRP बेदनी चाही थी हजारों की संख्या बेदनी चाही थी कोई सदस्य सुजाव कर सकता है कि उनके पास साथ इंफर्मेशन नो हो मेरा भी दाई तो है कि पूरी इंफर्मेशन से मैं उनको अवगत करा हूँ इसलिए मैं सारी चीजों को कह रहा हूँ हजारों की संख्या में बेद देना चाहिए सा देरी नहीं होने चाहिए थी कुछ लोगों ने कहा मिलेटरी ला देनी चाहिए थी मानेवर बाईश तारीक को और तेईश तारीक को सत्रा कंपनी दिल्ली पुलिस की तेरा कंपनी C.A.P.F की कुल तीश कंपनी एक्षित्र में पहले से ही वातावन को देखते हुए हमने रखी थी बाद में मैं आता हूँ वातावन क्यों ऐसा हुआ 24 तारीक को टोटल 30 के प्लस और 40 कंपनिया बेजी 25 तारीक को और 50 कंपनी बेजी और 26 27, 28, 29 से टोटल 80 से ज्यादा कंपनिया वहाँ पर तैना थे आज तब तैना थे striking force भी बनाए गए हैं व्रज साधन के भी striking force बनाए गए हैं water cannon के भी striking force बनाए गए हैं और मुस्ते भी से गुनेगारों को पकड़ने की भी व्यवस्ता सुरू कर दी गई है मनेवर कुछ सदस्यों ने सवाल उठाए कि एफायर हुआ या नहीं हुआ क्या करी है कितने पकड़े गए मनेवर 25 तारिक की राज से 26 एक एतियाद के तोर पर हमने गंगा और भढ़के इसके लिए रहा देखी 27 तारिक से आज तब 700 से ज़्यादा प्रात्मी की दर्ज की गई है 700 एफायर हमने दर्ज की OAC आप कह रहे थे कि जैसे एक ही कॉम्यूटी के लोगों पर संकट है मगरे दोनों कॉम्यूटी के लोगों पर है और ऐसे मुझे लगता है सदन में भासन नहीं करना चाहिए टोटल 26 से 247 लोग 267 अब ये कह रहे थे CCTV और वीडियो फूटेज का डिटेल 25 से ज़्यादा कॉम्पूटरों पर एनालिसिस हो रहा है हमने एड़ोटाइज दे कर समगर दिल्ली की जनता से समगर मीडिया जनों से डिटेल मागा है कि भी आपके पास कोई भी फूटेज हो और कोई भी चीज हो तो आप रुपिया इस इमेल ले ड्रेस पर इस वाट्सेप नंबर पर बेज़े और मुझे कहते हुए आनन्द है कि दिल्ली की जनता ने हजारों की संख्या में वीडियो आइदर और साइट से दिल्ली पूलिस को बेज़े हैं और अंकी सर्मा का खुन का भेद भी मुझे आसा है वो ही वीडियो में से बहार आने वाला है माने वर जो वीडियो किसी नागरीक ने दिखा है ये कह रहे हैं क्या किया इसलिए मैं कह रहा हूं फेस आइदेंटिफिकेशन सौप्टवर के द्वारा ये सारे फेस को पहचानने की प्रक्रिया चालू कर दी ओवेसी साब ने एवी कंसर्ण व्यक्त करा हाला कि एक ही कॉमिडियो के लिए किया कि निर्दोस न पकड़े जाए ओवेसी साब ये सौप्टवर है वो धर्म नहीं रेखता है वो सौप्टवर है हमने वॉटर आईडी का डेटा डाला है ड्राइविंग लाइसस का डेटा डाला है और भी सरकारी डेटा जो था वो सारह अंदर डालने का काम किया है इससे ग्यारा सो से ज्यादा लोग आइडन्टीफाइव हो चुके हैं और मैं इसमें बताना चाहता हूं क्योंकि अब मुझे बूलने दो ना और 24 तारीक को माने बर 24 तारीक की राट को 24 तारीक की राट को दस बजे यूपी की बॉर्डर स्थिल करने का करा था उसके बाद भी तिन्सों आप वकील मत बनो इनके मानिये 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 यहां दो एक मानिये बहुते ब मानिये हम किल आपने शुखत गहां पुरी बार अशितवी में कॉर्ण में गुर। में बोल्या है आदया चाठी हो सिरूठी चाठी होग्ड आपने पूल गर्षास के गार किसे ऐभा हम यह कि मैने ऐएए किसलर प्रही तो हीमेटेटर डाब कि गुग सोफ्सेटर फिर डिथि विमर्मि डाब the house to function on the same issue and now honorable home ministry is replying they are walking out they do not want to listen because they do not have the courage to listen what is the fact and how it was controlled this is the hypocrisy of the congress party I have a question from the owner of the service you have to answer the question from the government. The speaker is a great speaker. This is not a spiritual voice. इतने सब्वे दिन चिल विशे पर चर्चा मांगना चर्चा के समय अपने मुद्दो को ठीक प्रकार से कहते हुए जो जो सरकार को कोसना है वो सब बाते कहना वो उनका अधिकार है और जब सन्वानिय गुरो मंत्री जवाब देने के लिए आते है तो उनका जवाब नहीं होने देना और कारण नहों होते हुए भी सबात्या करके चले जाना ये लोग के तंत्र की अच्छी परंपरा नहीं है जब आप बात कहते हो तो दुसरे की बात भी सुननी चाहिए ये लोग कंत्र का सही अत्तम स्पिरिट है ये बात ठीक नहीं है कभी ना कभी आपने भी इसका कॉपनिजन्स लेकर इन लोगों को इस बात को समझाना चाहिए आँ मैं बोल रहा हूँ जादा मैं बोल रहा हूँ मानने वर मैंने का फेस आइडेंटिफिकेशन के सौट्वेर के माध्यम से हमने ग्यारा सो से जादा लोगों का फेस आइडेंटिफार कर दिया है उनकी पहचान कर ली गई है चालीश टीमे बनाई है चालीश टीमे जो इनको एरेस्ट करने की प्रक्रिया में आज जीन रात लगी है मने वर इसलिए मैं इस सदन के माध्यम से दिल्ली की जनता और देश की जनता को अस्वस्थ करना चाहता हूँ कि नरेंद्र मोधी सरकार आईजर और साइड से किसी भी व्यक्ति को नहीं बक्सेगी जिसका इस लंगों के अंदर रोल और साइंटिफिक एविडन्स के अधार पर हमें पूरी कारिवाही कर रहे हैं साक्षो के बयान साक्षो के बयान गर्ज किये जा रहे हैं बयान भी वीडियो ग्राफिक के सामने दर्ज कर रहे हैं पूरी चिंता हम कर रहे हैं कि किसी निर्दोस को कहीं पर भी कोई तकलिप न हो मानेवर दो S.I.T. की टीमे बनाई है जो सिन्यर मोस्ट पुलिस अपसरों की अध्यक्ता में बनी है जो 49 के आसपास सीरियस टाइप के गुनाहों की जांच करेगी मानेवर 49 आर्म्स एक्ट के केसिस हमने रजिस्टर किया है 49 से जादा और लगबग 152 आर्म्स भी इतने कम समय में रीकवर करे हैं जो दंगे के अंदर उप्योग में आए मानेवर इन्होंने कहा सांती समिती की मिटिंगे बुलानी चाहिए सांती समिती क्या घठन होना चाहिए सांती समिती का मिटिंग 25 तारिक को सांको चार बजे से हमने शुरू कर दिया था और अब तक साड़े 600 से ज्यादा सांती समिती की मिटिंग तीनों हिंदू, सीग, मुसल्मान, पार्शी, सभी कॉमिनिटी के लोगों की हम कर चुके है चालीज टिमो का जो गठन किया है मानेवर, इसके अलावे एक हमने कॉंस्पीरसी का भी केस दर्श किया है क्यूंकि इतने कम समय में, इतने दंगे स्प्रेड होना, वो तभी संभव है जब कोई पुर्वन योजीत सडियंत्र हो इसकी संभवनाओं को जांच करने के लिए हमने कॉंस्पीरसी का भी केस दर्श किया है मानेवर, इस पर मैं बाद में आऊँगा मानेवर, हमने दिल्ली के अंदर, फरवरी के बाद, जनवरी के बाद, कितनी राशी हवाला से आई है बाहर से आई है, ऐसी कामों में लिप्ट, संस्थाहों की वर से आई है, इसका पूरा इंफरमेशन हमने सरकारी एजन्सियों के साथ खंगाला है हम नतीजे पर भी पहुंचे हैं, मगर क्यूंकि अभी प्रिमेच्चुर है, मैं सदन के सामने इतना कहना नहीं चाहता परन्तु इतना कहना चाहता हूं, कि इन में से तीन लोग जो दिल्ली दंगो का फाइनांस करने वाले थे, उनको दिल्ली पूलिस ने एरेश्ट कर चुका है और उनके पास से जो इस परमेशन आएगी, वो उसकी जांच आगे जाएगी मानने वर, आएस से जुड़े हुए तीन व्यक्तियों की गिरास्ट, एक दो व्यक्तियों की गिरवतारी करी है एक को हिरासत में लिया है, जो सोचल मीडिया के माध्यम से विदेश से आए हुए फूटे जो को गलत तरीके से लोगों के बीच में ले जाते थे और दंगों से जुड़े दस महत्मपुर्मामले हैं, उसको एक वरिष्ट अधिकारियों की और टीम बना कर माने वर हम जाच कर रहे हैं मैं फिर से एक बार सदन के सभी सदस्यों को और सदन के माध्यम से दिली की जंता को विचेश कर और देश की जंता को कहना चाहता हूँ कि जिनोंने भी दंगा करने की हिमाकत की है, वो कानून की गिरब से इदर उदर एक इंच भी भाग नहीं पाएंगे आज मैं सदन के सामने के लागा मने वरे सारी जाच जो हुरे, वो सारी जाच विज्यानिक आधारों पर हुरे कोई यर से पर नहीं करने, हमने पूरी सिल्टा करी और मैं खुद मिटिंग के अंदर रिव्यू करे हैं पूरी जाच की प्रक्रिया का, कहीं पर भी किसी निर्दोस को लिया न जाए हो सकता है पूर्टाच के लिए किसी को बुलाए मगर जहां तक एरेश का कवाल है, एरेश उसी की होगी जिसके खिलाब स्टॉंच सबूत होंगे, पुक्ता सबूत होंगे और वो सबूत पूलिस पहले जाचेगी, सिनेर अपसर जाचेगा तभी जाकर करेंगे, इसलिए OEC साब को चिंता करने की जरूरत नहीं है मानेवर, मैं ये दंगो के पूष्ट भूमी में भी जरूर जाना चाहूंगा मानेवर, ये दंगो की पूष्ट भूमी क्या है, जब से इस सदन ने और इस सदन कोई एक पार्टी का नहीं है, मानेवर, कोई एक दल का नहीं है सभी दलके लोग बैखते हैं और हमने आंद्रे के विभाजन की तरह से ये बिल पास नहीं किया था दरवाजा बन करकर टिंगा टोली करकर सांसदों को बाहर फैंक दे कर इस प्रकार से हमने ये बिल पास नहीं किया था हमने पूरी लोक्तांत्रिक तरिके से चर्चा करकर धहरियपुर्वक मैंने इस सब को सुना है जिन को सुना है इसके जवाब भी दिया है और उसके बाद मत्दान करकर इस महान संस्ता के दोनों सदनों ने C.A. के बिल को पास दिया अब C.A. के बिल को लेकर इस सदन में पूरी स्पष्टता होगी पूरे देश भर के अंदर गुम्रा करने का प्रयाश से को युवाओ को गुम्रा करें माइनोरिटी को गुम्रा करें कि माइनोरिटी की नागरिक्ता चली जाएगी अरे भई कौन सा क्लोज है C.A. का मुझे बताईए जरा आज भी बताईए कौन सा क्लोज है जो किसी की भी नागरिक्ता मुसल्मान छोड़ दिए किसी की भी नागरिक्ता लेने का किस क्लोज से हमें सक्ति प्राप्त होता है C.A. के अंदर नागरिक्ता लेने का कोई प्रावदान है ही नहीं पीडित लोकों को नागरिक्ता देने का प्रावत है परंतु परंतु मानने हुए अलग-अलग प्रकार से काफी चीजे फिलाई की ये कह रहे हैं कि अब जब तब मैं उसका भी कहता हूँ मैं वो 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 भी कहता हूँ माने वर मैं आज भी पूरे सदन को कहना चाहता हूँ और विशेश का दादा जैसे अभ्यासू लोगों मेरी चेंबर में आईए और मैं सब चीजों का जवाब देने के लिए आपको तयार हूँ, बदा हुआ हूँ, मेरी constitutional responsibility है, मैं जवाब देने के लिए तयार हूँ, दादा ये जो सरनार्थी आए है, मानिवर ये जो सरनार्थी आए, आजादी के बाद अब तक, विजा और नागरिक्ता के बारे में 27 जगर पे धर्म का उलेख हुआ है, पहली बार नहीं हुआ है, और कॉंग्रेस के सासन में सबसे ज़्यादा हुआ है, मैं पूरा record भी लाँँगा, सदन के सामने कलग चर्चा में विशे भी लेकर दर्म के आधार पर बना हुआ कानून है, कैसे आप कह सकते हैं, तो दर्म के आधार पर पहली बार कानून बना, पचीस कानून में बदा सकता हूँ, और मान्यवर कहें तो मैं सदन के record पर भी रख भी, घख तो मैं कल रखूंगा record पर, धेर सारे कानून हैं, मगर बाद में पोड़ना बन कर दीजिए कानून तो कानून तो मैं वहां से लाओंगा मानेवर एक बात मैं सिटीजन सिटीजन की बात मैं मैं मानेवर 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 मैं आपको बताना चाहता हूँ कि एक बात ऐसी आई कि सिये के विरोज करने वाले सांती थे बैठे थे सिये के पक्स में जब लोग निकलना सुरू हूए दंगे हो गए जहां कहां रहते हूं दादा दादा मैं बताता हूं यह पचीज तौबीस फरवरी के पहले सिये के विरोज से ज़्यादा सिये के समर्थन के लिए रेलिया लाक बंद रखेंगे तो नहीं दिखाई देगा जो देखना चाहेंगे वही देखेंगे तो नहीं दिखाई पड़ेगा देश भर में रेलिया निकलिए लाक लाक की निकलिए 27 से ज़्यादा रेलियों में मैं स्वयम गया हूं और कहीं पर भी और और साब दानिक जी मैं आ अब क्यों हुआ इस पर में आना चाहता हूं इस समझने जैसी बात है 14 डिसंबर को 14 डिसंबर को राम लीला मैदान में पार्टी बड़ी रेली करती है एंटी सी ए रेली में पार्टी के अध्यक्स महोद है भासन करते हैं कि घर के बार निकलो आरपार की लड़ाई निकलो अस्तित्रों का सवाल है इसके बाद उनके एक वरिशने सा भासन करते हैं अभी नहीं निकलो तो कायर कहलाए जाओगे क्या भासन है और इतनी सारी हेट स्पीज हेट स्पीज दाड़ा बोलते हो आप सब लोग ये हेट स्पीज नहीं लगती क्या आपको खराब नहीं है घर के बार निकलो आरपार की लड़ाई लड़ो ये खराब नहीं है और साथ देखे देखे जीस हेट स्पीच का वो जिक्र करे है वो तो पुलिस जांच करिए जो कानूनन होगा वो करेंगे परन्तु वो हेट स्पीच के बाद कुछ नहीं हुआ ये 14 डिसेंबर की रेली के बाद 16 डिसेंबर को साहीन बाद का धर्णा सुरू हो गया और वहीं से ये चीज की मानेवर सुरूआत होगी मानेवर मैं आपको कहना चाहता हूँ उसके बाद चौबीज एक स्पीच होती है 17 फरवरी को दादा ध्यान से सुनना 17 फरवरी को एक संगठन चलाते है युनाइटेड अगेंच हेट नहीं तो इतना पायस है कि हमको भी सुनने जाने का मन होगा भादन क्या कते हैं हम वादा कते हैं चौबीज तारिक को जब डोनाल टरंप हिंदुस्तान आएंगे तो हम उनको बताएंगे कि हिंदुस्तान की सरकार क्या कर रही है यह बताने के लिए मैं सब लोगों को धर्म का नाम नहीं बोलता हूँ अवां को हिंदुस्तान के हिंखुमरानों के खिलाब रोड पर आने के लिए अहवान करता हूँ और चौबीज तारिक को धंगो की सुरुआ जिए यह 17 तारिक हो यह हेट स्पीद नहीं है मनेवर यह हेट स्पीद नहीं है क्योंकि वो वाट बेंक को एड्रेस करती है इसलिए वो हेट स्पीद नहीं है मनेवर उसके बाद वारिषकान पठान जरह सुनना भई ओवेसी जी वारिषकान पठान 19 फरवरी 2020 24 तारिकों दंगे होते 19 फरवरी को क्या हुआ 19 फरवरी को वो कहते जो चीज मांगने से नहीं मिलती वो छिननी पड़ती है 15 करोड हम है कौने मुझे मालूम नहीं हम 15 करोड है मगर 100 करोड पर भारी पढ़ेंगे रोड पर निकला माने वारो 120 तो दंगा हो सुनिये ना बयान वापिस लेने से क्या है साथ माने वर बयान वापिस लेने से नहीं होता सोस्यल मीडिया के जमाने में वाइरल होने से हेट स्पीच अपना असर दिखाती है 19 फरवरी को ये बयान आया 24 को दंगे होते माने वर और मैं बताना चाहता हूं कि ये इन उत्तेज़ात्मक भाषणों के बाद 23-22 फरवरी की रात को और 23 की सुबे दिल्ली में 8-9 जगे पर अलग-अलग प्रकार के धरने और उत्तेज़क वातावन होना शुरू हुआ जो जाकर 24 तारिक को दंगों में परिवर्तित हुआ माने वर एक भाषण वो भी हेट स्पीच हो सकती है पूलिस दाच करें है परन्तु एक भाषण जिसके 30 दिन तक कुछ नहीं हुआ वो आपको हेट स्पीच दिखाई परती है 19 तारिक को 22 तारिक को होते है जिसके बाद दंगे हो जाते है हेट स्पीच नहीं दिखाई परती है हम कम से कम इस सदन के अंदर राजनितिक रंग से कॉमुनियल दंगे जैसे समवेदर सिल मामले को न ट्रीट करें यह मेरा सब से कहना है इन्होंने कहा माने वर मैं इसलिए कहता हूँ कि यह सड़ी अंतर है माने वर सोस्यल मीडिया के माध्यम से लगबग साहीट एकाउंट साथ एकाउंट ऐसे मिले जो 22 के दिन सुरू हूँ है और 26 के दिन बंग हूँ है साथ है काउंट और वो क्या समझते हैं बंग करने से बच जाएंगे क्या जहां पर भी है पुलिस जूंग कर निकालेगे जूंग कर निकालेगे माने वर 35 मामले हमने आईटी एक के तहट दर्ज कर चुके है उनको भी ढूंग कर निकालेगे जो कठोर कारेवाही करते हैं वो बाद में कहीं आ न जाए बचाने के लिए मेरा इतना ही सबसे माने वर हमने विग्यापन और सोस्यल मीडिया से भी अफ़ाओं से दूर रहने का हमने किया माने वर पैसा भी दिल्ली में पहुँचाया गया ये भी सड़ी अंतर का हिस्सा है हम इसकी त्याहे तक जाएंगे इसकी रिसीवड करने वाले लोगों को पुरिस ने एरेस्ट कर लिया है मगर पैसा भी पहुचाया गया सोस्यल मीडिया से भढ़काया गया उसके खिलाब 14 दिसंबर 17 फरवरी 19 फरवरी 22 फरवरी गंदे भासन किये गये और ट्रम्प आये तभी करो इस तरह से उक्साया गया मैं मानना हूँ मानना हूँ मानना अध्यक्स जी कि पुलिस अभी धूंड रहे कि इसके पिछे क्या हुआ है मानना अध्यक्स महोदै ये पूरा दंगा जो हुआ उसके अंदर बहुत सारी प्रॉपर्टी जली है मुझे भी भैंकर दूख है वेदना भी है किसी की काले पसिने की गठन के लिए दिल्ली हाइकोड को पत्रल लीख चुका है लीख लिए हैं वीडियोग्राफी के अधार पर जिनोंने दुकान जलाई है जिनोंने वेहिकल जलाए हैं जिनोंने सारवजयनिक संपतिया जलाई है वो सारे लोगों को पकड़ कर उनका सारा संपती इन लोगों को बक्षा नहीं जाए बालू जी मैं बता था आपने साइड वो ट्रांसलेशन नहीं लगा है हमने दिल्ली दिल्ली हाइकोट के चीफ जस्टिस को पत्र लिखा है कि इसके लिए आप एक हाइकोट के जज का नाम दीजे यह पुलिस नहीं करने वाली हाइकोट के जज ही करने वाली है तो आपको आस्वस्ति के लिए मैं कह रहे है हमने अचाही पत्र लिखा है और आज रजिश्टरा ने पत्र दिल्ली के चीफ जस्टिस आपके सामने मानेवर दे दिया है मानेवर मैं अभी अपने बर्क साब कहते है कितने हिंदू मरे कितने मुसल्मान मरे कितने दुकाने हिंदू की जली कितनी दुकाने मुसल्मानों की जली कितने घर जले मनेवर में आकरा जरूर देता है 52 भारतियों की मुर्ति हुई है मैं हिंदू मुसल्मान में नहीं मान दे 52 भारतियों की मुर्ति हुई है 526 भारतियों गायल हुए है 371 भारतियों की दुकाने जली है और 142 भारतियों के घर जले है इस सदन को भी हम हिंदू-मुसल्मान में बाटेंगे किया इस प्रकार से दंगो की चर्चा में इस प्रकार से आंक्रे मांगे जाते नहीं छोड़ लए ही देता हूं इनू-मुसल्मान नहीं करता हूं और OAC जीने बड़े जनून के साथ कर ओ कि मजजिर जल गए, वो इसी साब मंदीर भी जले है, wore शड़ातनिक इसके लिए भी दुखवयक्त कर देते, मैं मंदीर और मजजिर दोनों जले हैं, दोनों के लिए दुखवयक्त करता हूं, कोई भी धर्मस्तान चाहे, गुरुद्वारा हो चर्छो, मंदीर हो मजजिर हो न सदादी है वो भी बोले होते तो सदन की सोभा बढ़ती है और एक वाक्य सुरू में बोले बाद में सारे नाम आप मैंने ज्यान से सुना है और कम से कम आप वारिज बाई को समझा देते तो भी काफी भला हो जाए मानेवर दंगो का इतियार अब मानेवर दंगो का इतियार अब मानेवर मानेवर वो कह रहे थे कि हमारे समय में दंगो काफी सदस्यों ने चीजे रेकोर्ड परत्की में तहह में जाना नहीं चाता परंटु एक आखड़ा जरूर कहना चाता हूँ कि भारत के इतियास में दंगो में मारे गए लोगों में 76% आपको कोई अधिकाल नहीं दंगो के लिए बात करने का मानेवार मुझे कह रहे हैं कि गुरू मंत्री ने सांती की अपिल नहीं की मैंने की भी है मगर नहीं भी की होती मैंने ऐसा नहीं कहा कि बड़ा दरत घिल जाता है तो धरती हिल जाती है तीन हजार सिख भाई रात जला दिये गए काट दिये गए क्या हुआ जात क्या करिए आपने हम तो बताएंगे जात क्या करिए बताया भी है सबको पकड़ा है पहले भी पकड़ा है जहाँ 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 हमारे सासर में क्या किया? जब तक भारतिय जर्टा पार्टी की सरकार नहीं आई कॉंग्रेस का एक भी कारेकर साथ पकड़ा नहीं गया दादा मेरा आसा है मेरा आसा है बताता हूँ दादा मैं इसलिए मनेवर मैं इसलिए बताता हूँ दादा थोड़े इडिटेट हो जाते हैं मैं इसलिए बताता हूँ कि कॉंग्रेस पार्टी जो कह रही है कि दंगे हमारे समय में मैं उनको याद कराना चाहता हूँ और वो सु कि अंदर जाना नहीं चाहता है वरना धेर सारी चीज़े हैं मेरे पास देर सारी चीज़े हैं नहीं बोलना है भई मगर मैं इतना कहना चाहता हूं कि 76 परसंट लोग चले मारे गए और हमने इतनी केज्वेली राइट्स को नहीं लिया तीन हजार सीख भाई बेंट जला दिये गए और आप कहते हो कि दरग गीड़ता है तो जमी नहीं हिलती किसी को मानेवर मानेवर मैं इतना ही कहना चाहता हूं कि दंगा किसी को अच्छा नहीं लगता है डंग ये किसी भी सासन में होने नहीं चाहिए मगर एक सोची समझी सडियंत्र के तहट एटेम्ट हुआ है एसा मेरा प्राइमा फेशी मानना है पूलिस के पास काफी पुक्ता सबूत भी आए पूलिस इस सुख्था इन्वेस्टिगेशन कर सकते कर रही है मैं इतना ही कहना चाहता हूँ कि आज मैं दिल्दी के हरे एक डंगे में मारे गए व्रत्ति के परिवार दूख तो व्यक्त करता हूँ मगर उनको आस्वस्त भी करता हूँ कि आपके परिवार जनों की जिनों ने जान ली है वो कोई बक्सा नहीं चाहेगा चाहे किसी भी धर्म का हो चाहे किसी भी जाती का हो किसी भी पार्टी का हो कोई बक्सा नहीं और एक दंगे पूरे देश के लिए एक सबक बने कि दंगा करने वालों को कैसा अंजाम होता है इतनी कठोर ताकि साथ दिल्ली पूलिस कारेवाही करेगी मैं पूरे सदन को आस्वत्त करता हूँ बैच जाई, मैं बता हूँ जो बस्पा के सांचद मोहरे कह रहे हैं कि पूलिस पच्छरबाजी कर रही थी एक बार OVC साब ने भी पूरी जाच कर ली है तीन सो मिटर दूर थे, टीर गेस चला रहे थे मगर जब पथर चारो और से आ रहे वो गंगाईयों को भगाने के लिए पथर बाजी कर रहे थे, गोली नहीं चला रहे थे और दंगाईयों के साथ नहीं दंगाईयों के साथ नहीं थे भाई पूरा इसका अरे पूरा वैज्यानी कहना लिस्टिस हो गया है कोई सवाल ही नहीं है और मानेवार यह जो कहते हैं कुछ नहीं हुआ है लगबख 5000 से ज़्यादा टियर गेस के सेल छोड़े गए है 400 से ज़्यादा आंकड़े मेरे अंदर है 400 से ज़्यादा गोली चलाई गई है आशुगेस के गोले दागे गए हैं लाटी चार्ज किया गया है परन्तु दोनों और सायम से काम लेकर पूलिस ने इसको 36 गंटे के अंदर समाप कर दिया है इतनी dense population वाली जगह पे 36 गंटे के अंदर रायट दबा देना और दिल्ली जहांस पर हर जिले के अंदर हर वाड के अंदर mixed community रहती है वहाँ रायट को spread न होने देना वो दिल्ली पूलिस की प्राच्च मिक्ता थी मानि वर मैं फिर से जिनों ने भी दंगा किया है वो सबीके कथी तोर से कटोर कटोर कारेवाहिका बेश की जनता को आश्वासन देकर मेरी बात को समाप करता हूं भारत मातकि अबात की अबात की कारवाण subscribe to our channel by clicking the subscribe button click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel